नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप Gents sweater में, ladies cardigan में, जैकेट में, कोटी में, Bachchon ke sweater में, top में, पुलोवर में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए 10 के मल्टीपल फंदे चाहिए और 6 फंदा एक्स्ट्रा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। पहला फंदा एज स्टिच है, इसे स्लिप कर लेंगे। फिर चार फंदों को सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनेंगे। एक बार लपेटा, एक बार और लपेटा और सीधा बुन लिया। एक बार लपेटा, एक बार और लपेटा और सीधा बुन लिया। एक, दो, सीधा। तो चार फंदों को हमने सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुन लिया। अब ऊन अपनी ओर करेंगे और छह फंदा उल्टा। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो पहला फंदा एज स्टिच है और इन्हीं दसों फंदों को हमें पूरी सिलाई में दोहराना है। उन दूसरी ओर करना है। चार फंदों को सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुनना है। तीन, चार, और ऊन अपनी ओर करना है और छह फंदों को उल्टा बुनते हुए छह फंदों को उल्टा बुन लेना है। छः, चार फंदा सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा, ऊन अपनी ओर करना है और छह फंदा उल्टा। और लास्ट में पांच फंदा बचेगा तो उसे हम चार फंदे को सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुन लेंगे और लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे सीधा, और रॉन्ग साइड से पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे और लपेटे हुए फंदों को खोलेंगे और इसे हमें बुनना नहीं है, इन्हें स्लिप कर लेना है। और छह उल्टे फंदे जो हमने बुने हैं उसे हम रॉन्ग साइड से भी उल्टा ही बुन लेंगे।
लपेटे हुए चार फंदे खोल लेंगे, इन्हें स्लिप कर लेंगे और फिर अगले छः फंदे उल्टा। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। लपेटे हुए फंदे खोल लेंगे और बुने हुए फंदे उल्टा बुन लेंगे। थर्ड रो और फ्रंट साइड, पहला फंदा एज स्टिच है, इसे स्लिप कर लेंगे। अब चार ये लपेटे हुए फंदे हैं तो दूसरे पहले फंदे को हम छोड़ देंगे, पहले दूसरे फंदे को सीधा बुन लेंगे और अब पहले फंदे को सीधा। अब इधर से पहले दूसरे फंदे को बैक साइड से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा। तो चार फंदे हमने बुन लिए। अब उन अपनी ओर करेंगे और छह उल्टे फंदे जो हमने बुने थे उन्हें वापस उल्टा बुन लेंगे। अब उन दूसरी ओर करेंगे। लपेटे हुए चार फंदे हैं तो पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और उसके बाद पहले वाले फंदे को सीधा। अब दो फंदे बचे तो पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, उसके बाद पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा। उन अपनी ओर करेंगे, छह फंदे उल्टे। उन दूसरी ओर करेंगे, लपेटे हुए चार फंदों में से पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा। फिर नेक्स्ट दो फंदों में से पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा। फिर छह फंदा उल्टा। फिर लपेटे हुए देखिए पांच चार फंदे हैं तो पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा। अब नेक्स्ट दो फंदों में पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा। लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टा। फिफ्थ रो और फ्रंट साइड, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे या सीधा बुन लेंगे या स्लिप कर लेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे और पांच फंदे उल्टे। ये हमारे चार लपेटे हुए फंदे, इनको उल्टा बुन लेंगे।
और एक साइड से फंदा उल्टा बुन लेंगे। और अब नेक्स्ट चार फंदे हैं तो इन्हें हम सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा बुन लेंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे, ये चार लपेटे हुए फंदे और साइड से एक एक फंदा ले लेंगे, यानी कि छः फंदा उल्टा बुन लेंगे। और नेक्स्ट चार फंदा उसे सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा, तीन, चार, ऊन अपनी ओर करेंगे और छः फंदे सिलाई, छः फंदे उल्टा बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे, चार फंदे सिलाई में दो बार ऊन लपेटते हुए सीधा, ऊन अपनी ओर करेंगे और पांच फंदे उल्टे और लास्ट फंदा सीधा। सिक्स्थ रो और रॉन्ग साइड सभी फंदे उल्टे बुन लेंगे और लपेटे हुए फंदे खोलेंगे और उन्हें स्लिप कर लेंगे। लपेटे हुए फंदों को हमें बुनना नहीं है, उन्हें खोलना है और स्लिप कर लेना है और शेष फंदे उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। सेवेंथ रो और फ्रंट साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, पांच फंदा उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। उन दूसरी ओर करेंगे और चार ये खुले हुए फंदे हैं, लपेटे हुए फंदे हैं, उन्हें हम पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और फिर पहले वाले फंदे को। उसके बाद शेष दो फंदों में पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा। नेक्स्ट छः फंदा उल्टा, दूसरी ओर करेंगे। लपेटे हुए चार फंदों में पहले दूसरे वाले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा। शेष दो फंदों में पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा, फिर पहले वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे। छह फंदा उल्टा। तो इन्हीं दसों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। लास्ट में पांच फंदे उल्टे और लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे सीधा बुनेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। आठ लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है और इन्हीं आठों लाइनों को पूरे Sweater में दोहराना है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको डिज़ाइन अच्छी लगी है तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।